नमस्कार, आप सभी, मेरा नाम ASHOK VEER YADAV एडवोकेट और मैं आप सभी के लिए लीगल एडवाइजर वीडियोस अपलोड करता हूं, जो कि आप सब लोग उसको लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब भी करते हैं। अब तक नहीं किया तुरंत करिएगा और दूसरे लोगों तक भी जानकारी को जरूर शेयर करें। सबसे पहले बताना चाहूँगा, जैसे आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि आपने अगर दूसरी शादी करी, आप पति हैं या पत्नी हैं, आप अपनी पत्नी से परेशान हैं या फिर अपने पति से परेशान हैं, और अब जो है वो काफ़ी समय हो गया एक दूसरे को अलग होते हुए ही, तो आप ये सोचते हैं कि चलो दूसरी शादी करी जाए, लेकिन दूसरी शादी में क्या प्रक्रिया है, क्या पनिशमेंट है, आपको वो भी समझना चाहिए। क्योंकि कोई भी कदम उठाने से पहले हमें उसके इफ एंड बट्स जो है वो सारे पता होना चाहिए कि हमारे सामने क्या चीज़ें आ सकती हैं, किन परिस्थितियों का सामना हम कर सकते हैं। अगर आप उन सभी परिस्थितियों के लिए तैयार हों तभी ऐसा कदम उठाएँ, वरना फिर पहले से आप दिक्कत में थे ही थे, दोबारा से फिर से दिक्कत में पड़ जाएँगे। क्योंकि जीवन जो है वो हमारा कहीं ना कहीं हम चाहते हैं कि हमारे जीवन में कोई परेशानी दिक्कत ना आए। आपने पहले शादी करी तो वो भी इसलिए करी कि हमारा कोई पार्टनर मिलेगा, हमें समझेगा और हमारे साथ में रहेगा और हम दोनों एक दूसरे के साथ में जो है अपना जीवन अच्छे से व्यतीत करेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं एक व्यक्ति जो है वो खराब निकला है, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, दोनों में से कोई एक व्यक्ति जो खराब निकला है और उस खराब के होने की वजह से जो है अब हमारा जीवन उथल पुथल हो गया है और अब जो सिर्फ मुकदमा, कोर्ट कचहरी या परेशानियां या फिर डिप्रेशन के शिकार आप बने जा रहे हैं। इसमें दोनों ही हो सकते हैं, लड़का हो या लड़की, दोनों एक दूसरे अगर प्रेम करते हैं तो कहीं ना कहीं डिप्रेशन के शिकार हो ही जाएँगे, क्योंकि ये चीज़ें कुछ है ही ऐसी जो कि आपके जीवन में बहुत ज़्यादा बदलाव कर देती हैं। एक समय था जिस समय आपकी शादी नहीं हुई थी, उस समय आप कितने खुश थे और आज एक समय है जो शादी होने के बाद आप कितने दुखी हैं। ये खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं जो लोग मेरे वीडियोस देखते हैं, लड़का हो या लड़की, पति है पति पत्नी, आप कहीं ना कहीं गलती किसी से एक दूसरे से जरूर होती है। एक से हुई तो दूसरे में खराब है, दूसरा खराब है तो पहला खराब, पहला सही नहीं है। तो दोनों में से आ, कहीं ना कहीं कोई गलती आ जाती है जिसकी वजह से जो है इंसान जो है वो विचलित हो जाता है और परेशान हो जाता है। और परेशान होने के बाद एक साल दो साल, क्योंकि कोर्ट कचहरी का जो मैटर है वो जल्दी निपटता नहीं है। एक बार थाने में या कोर्ट में आप गए और उसके बाद फिर वहीं पर फंस के रह जाते हैं। काफ़ी सालों के बाद जो आपको निर्णय मिल पाता है, लेकिन उस निर्णय का भी क्या फ़ायदा होता है जब तक वो जो आपका समय है, जो आपकी उम्र है शादी करने की, वो शादी की उम्र भी आपकी निकलती चली जाती है और कुछ लोगों की निकल भी जाती है, क्योंकि 10 साल 15 साल 20 साल तक ये मुकदमे वगैरह चल जाते हैं। तो सोचकर देखिए कि आज आपकी उम्र 30 साल है या 25 साल है, तो 20 साल बाद आपकी उम्र कितनी हो जाएगी। तो आप ये सब अंदाज़ा लगाते हुए, आंकड़े लगाते हुए लोग जो हैं वो एक दूसरे के प्रति को छोड़कर, मतलब चाहे पति हो या पत्नी हो उसको छोड़कर, आप सोचते हैं कि अब जीवन में एक नया हमसफ़र जोड़ा जाए और उसके लिए क्या क्या करना है, किस तरीके से चीज़ें मैनेज करनी है, वो भी आपको समझनी है। तो आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने सेकंड मैरिज करी तो आपके लिए क्या पनिशमेंट मिलेगा, कितनी सज़ा आपके लिए हो सकती है और क्या किस तरीके से होगी। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप सेकंड मैरिज एक पत्नी या पति के होते हुए अपने जीवन में सेकंड मैरिज करते हैं तो आपके लिए according to Indian penal code सात साल की सजा मिलेगी, यानी कि सेवन ईयर्स पनिशमेंट। अब आप सोच रहे होंगे कि सर सात साल की सजा है, ये तो बहुत ज़्यादा हो गई, अब अब आप घबरा गए होंगे, लेकिन इस सजा के लिए पूरा प्रक्रिया क्या है, प्रोसीजर क्या है, वो भी आपको समझना होगा। सबसे पहले सात साल की सजा मैंने आपको बता दी, ये तो आपको थोड़ा समझ में आ गया होगा, लेकिन सात साल के साथ साथ मैं क्या बताऊँ कि जब आप ये ऑफेंस कर देंगे तो उसके बाद ये ऑफेंस जो बेलेबल है, यानी कि बेल इंस्टेंटली आपको मिल जाएगी। <clears throat> दूसरा नॉन कॉग्निजेबल है, यानी कि पुलिस के द्वारा इस पर कोई भी कार्रवाई नहीं की जाएगी, सीधे सीधे कोर्ट ही आ, आपको संज्ञान मिलेगा इस बात के लिए और कोर्ट ही सम्मन करेगा, कोर्ट ही आपको बुलाएगी। तो ये एक आपके लिए तरीका है जिसमें कि बहुत ही ज़्यादा राहत आपको मिल जाएगी, जहाँ पर कि आप आ, के लिए काफ़ी टाइम मिल जाएगा और आप सोच समझ भी सकते हैं। दूसरा, अब बात करते हैं कि ये प्रूफ करना, क्योंकि जो व्यक्ति अपने पति या पत्नी पर ये मुकदमा करेगा कि मेरे होते हुए उसने शादी कर ली दूसरी, तो फिर आपको भी वो चीज़ें प्रूफ करनी पड़ेंगी कि वाकई ये शादी हुई है या फिर नहीं हुई है। अब शादी प्रूफ करने के लिए बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे कि एक दूसरे के साथ में जयमाला डालते हुए, या फिर आ, कोई वीडियोग्राफी होते हुए, या फिर फेरे लेते हुए, ऐसी चीज़ें, या फिर कोई सर्टिफिकेट मिल जाए जैसे जो कि जैसे कि कोर्ट मैरिज का होता है वो सर्टिफिकेट आपको मिल जाए। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो भी आपको आपको आप प्रूफ करेंगे तभी इन सब चीज़ों के लिए आपको उस व्यक्ति को पनिशमेंट मिलेगा। अब बात करते हैं सेवन ईयर्स की, यानी पनिशमेंट जो सात साल का है, तो सात साल मैक्सिमम पनिशमेंट है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है, सात साल का पनिशमेंट, फाइन या फिर दोनों, यानी कि या फिर फाइन लग के ही खत्म हो सकती है बात, या फिर दोनों हो सकता है, यानी कि सजा भी हो सकती है और आपको फाइन भी हो सकता है। तो ये मैक्सिमम है। मैक्सिमम का मतलब कि बहुत ही कम होता है, कम अगर आप कबूल कर लें कि हाँ मैंने शादी कर ली है, यानी कि सिर्फ इसमें आपने एक्सेप्ट कर लिया कि मैंने गलती करी है, तभी आपको ये मैक्सिमम पनिशमेंट होगा, वरना ये पनिशमेंट भी इतना नहीं होता है। ये आपको समझना है। अब अगर लड़की या लड़का जिसने शादी करी है दूसरे से, अगर वो जो करने वाला मुकदमा है वो अगर प्रूफ करता है तभी आपको पनिशमेंट होगा, वरना नहीं होगा। मोस्ट प्रॉब्ली ये देखा गया है कि जब शादी हो जाती है तो जो व्यक्ति शादी करेगा वो भी इतना बेवकूफ़ नहीं है कि वो हर चीज़ की अपनी उजागर करेगा कि वो मेरा एविडेंस है, मेरा शादी का ये है, वो सब कुछ, तो वो भी उजागर नहीं करेगा। वो कहीं ना कहीं सोचेगा कि इसको चोरी छिपा ही किया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं चोरी छिपे चीज़ जो है वो सामने बाहर आ जाती है, तो दूसरे के हाथ में जब आ जाती है तो वही तभी वो मुकदमा करने की सोचता है कि अरे मेरे पास एविडेंस है तो मैं इसमें मुकदमा कर दूँ। तो जब आप शादी करें तो इन चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान रखना है आपके लिए कि मुझे क्या करना है। तो अगर दूसरा ऑप्शन ये भी है, मान लीजिए अगर आप करते हैं, शादी कर लेते हैं और ये एविडेंस हो जाता है दूसरे की पत्नी के पास या पति के पास पहुंच जाता है एविडेंस, तो आपको बचने के लिए ये भी ये भी है कि आपको बेल जो है वो तुरंत मिल जाएगी, यानी कि बाहर से वाला आपको जेल भी नहीं जाना पड़ेगा, बेल आपको ग्रांट हो जाएगी उसमें। फिर आपके बाद उस जो प्रक्रिया है, जो प्रोसीजर है, उसको फॉलो करते रहिएगा और कंटिन्यू कोर्ट में जो है डेट्स वगैरह पे जाते रहिएगा और स्टेटमेंट बयान समय लगता है इन सब चीज़ों में भी, वो भी आपको समय मिल जाएगा। बहरहाल अब बात करते हैं कि इन सब चीज़ों के लिए के बाद जो है आपको इसके अलावा मतलब जैसे शादी करी है तो शादी करने के अलावा भी बहुत सारे ऑप्शन हैं जिसमें कि आप शादी ना कर कर एक दूसरे के साथ रह सकते हैं, क्योंकि मैच्योरिटी है, आप दोनों मैच्योर हैं तो एक दूसरे के साथ भी शादी से बाहर रह सकते हैं, लेकिन वो आपको एक लिव इन रिलेशनशिप या फिर कुछ और मेंशन करना पड़ेगा, जैसे कि जिस समय पर आप रहेंगे उसके साथ में तभी आप आ, मतलब कि जो शादी है आप शादी शो ना करके आप और सारी चीज़ें दिखा सकते हैं, भाई हमारे साथ में सिर्फ रहते हैं या फिर आ, हम लिव इन में रहते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन लिव इन का भी आपको प्रूफ अगर आप दिखाएंगे तो फिर वो भी पत्नी आपकी या पति उसका आधार पर आपसे डाइवोर्स ले सकता है, डाइवोर्स का ग्राउंड बन जाता है, वो क्रूअल्टी बन जाती है, क्राइम तो नहीं है लेकिन क्रूअल्टी बन जाती है। तो ये सब चीज़ें भी आप आपको देखनी है, ये समझना है। अगर और भी कोई आप जानकारी हमसे आप ले सकते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं और हमारी लीगल एडवाइजरी भी आप हमसे ले सकते हैं। तो बस मैं इतना कहना चाहूँगा, बाकी आज का वीडियो देखने के लिए आपसे बहुत धन्यवाद।